Hello friend, welcome to my channel. इस डिज़ाइन को तैयार करने के लिए फ्रेंड हमें सबसे पहले एक लंबा सा बकरम लेना है। और एक बात और फ्रेंड, इस डिज़ाइन को आप trouser में भी बना सकते हैं और sleeves में भी बना सकते हैं। बकरम की लंबाई हमने 11 इंच ली है और चौड़ाई हमने साढ़े चार इंच ली है। यहाँ से हमें हाफ इंच की लंबाई पे टिक लगाना है। फिर उसके बाद हमें ढाई इंच की लंबाई पे ऐसे टिक लगाना है। फिर यहाँ पर हम एक इंच की लंबाई पे टिक लगाएंगे, फिर ढाई इंच की लंबाई पे टिक लगाएंगे, फिर से यहाँ पे एक इंच की लंबाई पे टिक लगाएंगे, फिर ढाई इंच की लंबाई पे टिक लगाएंगे। बिल्कुल इसी तरीके से आपको भी टिक लगा लेना है। ऐसे टिक लगाने के बाद ढाई इंच लंबा हम एक कागज़ लेंगे। कागज़ की चौड़ाई आप अपने हिसाब से ले सकते हैं, लेकिन लंबाई ढाई इंच होनी चाहिए। हार्ट शेप में हमें कागज़ के ऊपर ऐसे लाइन अप कर लेना है। जिस शेप में हमने लाइन अप किया है बिल्कुल उसी शेप में अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। ऐसे कागज़ की कटिंग करने के बाद अब इस कागज़ को हम यहाँ पर ऐसे लगाएंगे और जिस शेप में हमने कागज़ की कटिंग की है बिल्कुल उसी शेप में लाइन अप कर लेंगे। ये देखिए, जहाँ जहाँ हमने ढाई इंच की लंबाई पे टिक लगाया है वहाँ पे हमें कागज़ को ऐसे लगाकर लाइन अप कर लेना है। तो ये देखिए, हार्ट शेप में हमने तीन ऐसी डिज़ाइन बना ली है। जिस शेप में हमने इसे लाइन अप किया है बिल्कुल उसी शेप में अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं और रोज़ाना एक नई डिज़ाइन की वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ऑप्शन सेलेक्ट करें। हार्ट शेप की डिज़ाइन की कटिंग करने के बाद अब हम इस डिज़ाइन को इस्त्री की सहायता से कपड़े पे ऐसे चिपका देंगे। सेम साइज का हमें एक और कपड़ा लेना है। दोनों कपड़े को हमें ऐसे ज्वाइंट करके इसे अच्छे से पिनअप कर देना है। तो ये देखिए, हम अच्छे से इसे ऐसे पिनअप कर देंगे। ऐसे पिनअप करने के बाद अब जिस शेप में हमने इसकी कटिंग की है बिल्कुल उसी शेप में सारे डिज़ाइन के ऊपर हमें ऐसे सिलाई चला लेनी है। सिलाई चलाते समय कपड़े को हल्का हल्का ऐसे घुमाते रहें, जिससे आपके डिज़ाइन में परफेक्ट फिनिशिंग आएगी और आपका डिज़ाइन ईजिली तैयार हो जाएगा। बिल्कुल इसी तरीके से हमने सारे डिज़ाइन के ऊपर सिलाई चलाकर इस लाइन को कंप्लीट कर लिया है। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। धागे को कट करने के बाद डिज़ाइन में से हम सारे पिन को निकाल लेंगे। अब हमें डिज़ाइन के बीच में से एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेना है। सिलाई के हल्के से बगल में हमें ऐसे एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग कर लेनी है।
बिल्कुल इसी तरीके से हमें सारे डिज़ाइन में से एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेना है। एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग करने के बाद अब हम डिज़ाइन को उल्टा करेंगे और यहाँ से हमें कपड़े को ऐसे कट कर लेना है। ये देखिए, कपड़े को ऐसे कट करने के बाद अब हम इसे फोल्ड करके सीधा करेंगे। सबसे पहले डिज़ाइन के नोकीले से पार्ट को प्रॉपर शेप में हम ऐसे सीधा करेंगे। किसी भी नोकीली सी चीज़ की सहायता से हम डिज़ाइन को अच्छे से प्रॉपर शेप में सीधा कर सकते हैं। एक डिज़ाइन को हमने ऐसे सीधा कर लिया है। बिल्कुल इसी तरीके से हमें दो और डिज़ाइन को अच्छे से सीधा कर लेना है। इस तरीके से डिज़ाइन को सीधा करने के बाद हम इसे इस्त्री कर लेंगे। तो ये देखिए, हमने डिज़ाइन को इस्त्री कर लिया है। किनारे के साइड से हमें डिज़ाइन के ऊपर ऐसे सिलाई चला देनी है। डिज़ाइन के दोनों साइड में सिलाई चलाने के बाद अब जो बीच में हमने कपड़े को कट किया था, उस कपड़े के ऊपर हमें ऐसे सिलाई चला देनी है। जिस कलर का आपका कपड़ा है उसी कलर का धागा होना चाहिए। यहाँ से धागे को कट करके अब हम इस डिज़ाइन में फ्रेंड एक और पैटर्न को ज्वाइंट करेंगे। तो उसके लिए हमें चकोर शेप में कटा हुआ कपड़ा लेना है, जिसकी लंबाई और चौड़ाई दोनों चार इंच है। कपड़े को हम ऐसे फोल्ड कर लेंगे और इसके किनारे की साइड में सिलाई चला लेंगे। कपड़े को फोल्ड करके ऐसी डिज़ाइन बनाने के बाद अब हम डिज़ाइन के किनारे की साइड से एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे। तो ये देखिए, ऐसे आपको एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेना है अच्छे से। अब हम इस डिज़ाइन को हार्ट शेप की डिज़ाइन में ज्वाइंट करेंगे। तो ये देखिए, हमें यहाँ पर लगाना है इस डिज़ाइन को। यहाँ पर ऐसे तिरछी में लगाएंगे और इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। अब दूसरे साइड में भी हमें डिज़ाइन को ऐसे ज्वाइंट कर लेना है और इसके ऊपर सिलाई चला लेना है। हार्ट शेप की दो डिज़ाइन में हमने इस पैटर्न को ज्वाइंट कर दिया है। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। बिल्कुल इसी तरीके से आपको भी दोनों डिज़ाइन को अच्छे से ज्वाइंट कर लेना है। अब हमें एक लंबा सा चौड़ा सा कागज़ लेना है। कागज़ के ऊपर हमें इस डिज़ाइन को लगाना है और डिज़ाइन के दोनों साइड में हमें सिलाई चलाकर कागज़ में इसे अच्छे से ज्वाइंट कर लेना है।
अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। धागे को कट करने के बाद अब हमें दो डोरी लेने हैं। डोरी को हमें यहाँ पर ऐसे लगाना है। दोनों साइड से डोरी को ऐसे फोल्ड करके हम इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। इस तरीके से आप डोरी की ऐसी डिज़ाइन इजीली तैयार कर सकती हैं। डोरी की डिज़ाइन को ऐसे तैयार करने के बाद फ्रेंड, नीचे की साइड में हमें दो डोरी की डिज़ाइन की गैप रखनी है। ये देखिए, ऐसे गैप रखना है आपको डोरी का। अब जो हमारा trouser या स्लीविस का कपड़ा है वो ले लेना है। ये देखिए, डिज़ाइन को परफेक्ट शेप में बैठाने के लिए हमने कपड़े पे ऐसे बकरम को चिपकाया है। आप भी चिपका सकते हैं डिज़ाइन को इजी स्टेप में तैयार करने के लिए। बीच में से कपड़े को फोल्ड करके दो इंच की चौड़ाई पे टिक लगाएंगे। फिर यहाँ से हमें ग्यारह इंच की लंबाई पे टिक लगाना है और स्केल की सहायता से इसे लाइन अप कर लेना है। दोनों साइड से लाइन अप करने के बाद अब हम यहाँ से तिरछी में लाइन अप कर लेंगे। अब हमें इसकी कटिंग करनी है तो बीच में से पहले कपड़े को ऐसे कट करेंगे, फिर तिरछी में ऐसे कट करेंगे। अब हम कपड़े को ओपन करेंगे। जिस शेप में हमने इसकी कटिंग की है बिल्कुल उसी शेप में हमें कपड़े को ऐसे फोल्ड करके पिन अप कर लेना है। इस लाइन को इस तरीके से कंप्लीट करने के बाद अब हमें इसमें डिज़ाइन को ज्वाइंट करना है। तो ये देखिए, हम दोनों डिज़ाइन को इस तरीके से ज्वाइंट करेंगे। इसे अच्छे से परफेक्ट शेप में पहले बैठा लेंगे। डिज़ाइन को परफेक्ट शेप में बैठाने के बाद अब हमें दोनों डिज़ाइन को ज्वाइंट करने के लिए यहाँ से सिलाई चला देनी है। जिस शेप में हमारा डिज़ाइन है बिल्कुल उसी शेप में हमें सिलाई चलानी है। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। तो ये देखिए कितना इजीली हमने दोनों डिज़ाइन को अच्छे से ज्वाइंट कर लिया है। अब हमें नीचे की साइड में चौड़ी पट्टी लगानी है, तो उसके लिए हमने साढ़े तीन इंच चौड़ा एक लंबा सा बकरम कपड़े पे ऐसे चिपकाया है। अब हम इस कपड़े को डिज़ाइन के नीचे की साइड में ऐसे लगाएंगे और इसके ऊपर एक बराबर में हम यहाँ से सीधी सिलाई चला लेंगे।
इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद अब हम यहाँ से धागे को और एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे। एक्स्ट्रा कपड़े को कट करने के बाद फ्रेंड, ये जो हमने तिरछी में यहाँ पे डिज़ाइन लगाई है, ऐसी सेम डिज़ाइन हमें यहाँ पर भी लगा लेनी है। तो ये देखिए नीचे की साइड में हमने ऐसी सेम डिज़ाइन लगा ली है। अब जो हमारा डोरी का डिज़ाइन है उसे हमें कपड़े में ऐसे ज्वाइंट कर लेना है। जहाँ पर हमारा डिज़ाइन है वहीं तक हमें डोरी की डिज़ाइन को ऐसे लगाना है। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। धागे को कट करने के बाद अब हम डोरी में फुलैना लगाएंगे। तो फुलैना बनाने के लिए हमें एक छोटा सा कपड़ा लेना है। कपड़े की कोने की साइड में हम डोरी को ऐसे लगाकर कपड़े को फोल्ड करके इसके ऊपर सिलाई चलाकर हम कपड़े को सीधा करेंगे। फिर यहाँ से एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे। बिल्कुल इसी तरीके से हम दूसरे वाले डोरी में भी फुलैना लगाकर तैयार कर लेंगे। दोनों डोरी में ऐसे फुलैना लगाने के बाद अब जो फ्रेंड हमारा ये तिरछी वाला डिज़ाइन है इसे हमें ऐसे फोल्ड करना है। ये देखिए सारे डिज़ाइन को अच्छे से हमें फोल्ड करके सुई धागा की मदद से फैब्रिक में ज्वाइंट कर देना है। सारे डिज़ाइन को अच्छे से फोल्ड करके ज्वाइंट करने के बाद डोरी की डिज़ाइन में हम मोती को लगा देंगे। तो ये देखिए बिल्कुल इसी तरीके से आपको भी मोती को लगा देना है और सारे डिज़ाइन को अच्छे से कपड़े में सुई धागा की मदद से ज्वाइंट कर देना है। डिज़ाइन के पीछे की साइड से हम सारे एक्स्ट्रा कपड़े को और कागज़ को निकाल लेंगे। कागज़ को निकालने के बाद हमारे डिज़ाइन का लुक कुछ इस तरीके का आएगा। trouser या स्लीव्स के शेप में डिज़ाइन की सिलाई करने के बाद आपके डिज़ाइन का लुक कुछ इस तरीके का आएगा। तो आपको हमारी डिज़ाइन कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं। Thanks for watching.